लोकतंत्र की हत्या कर्मे के रादे से लोकतंत्र के ही नाम की छुरी बनाना सिर्फ विडम बना या विद्रूप में ही हैं। यहां भी कुछ राजघराने, कुछ दरबारी, आलही में लोकतंत्र को बचाने के लिए पटमयमिनित। गुण्षवादी राजनीती की जणे, रष्टा चार जनित राजविंती में होती हैं। कुछ अपराद बिना सुबूत के अपरादी का नाम चीख चीख कर बता देते हैं। नवसकार, पांच जण्ये के बिजिटन गुण्च पर आप सभी गस्वावेत हैं। लोगतंत्र की हत्या करमे के इरादे से लोगतंत्र के ही नाम की छुरी बनाना सिर्फ विडम बना या विद्रूप में ही हैं। बलके आप लोगों को गुलाम समझने की, दास समझने की मालसिक्ता का ही सबसे प्रमुख प्रकरण है। पुछ दिनों पूर्प दोबई में पाकिस्तान के दो सबसे शप्तिशानी राजनेटिक राजमंचों के जो प्रमुख थे और उनके वन्शस उनकी एक बैठक भी थी। इसमें कतित तोर पर यह दाय किया गया कि वहाँ चुनाव के फेहने जो कारवाख व्यवस्था एक सिस्टम बनाना होता है वो क्या होता है उसका खाका उस पर चर्चावी और इवे दोनों धहरानों के गटबंदन के तहत क्या होगा जिसे पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मुव कुमिंट रखा है और पिट दर्माद लगाकर पैसला किया कि जमवूरियत कैसी होगी यानि लोकतंत्र कैसा होगा यानि राजचाधी लोकतंत्र का चेहरा तै करेगा लेकिन वास्तव में इसे रिखरां में पाकिस्तान के अपास केमिरे का कोई अधिकार नहीं है भारत में म कुछ राजघराने कुछ दर्बारी आल ही में लोकतंत्र को बचाने के लिए पेचना में मिनेत dealing चुनीनदा राजघराने और दर्बारी बैंगल्डूरू में मिलने वाने लेकिन एक अन्य राजघराने पर आए संक्रट को देखते हुए उनकी बैटक स्थंगेत हो गई अगर ऐसे ही राजघरानों और दरवारियों उसे लोकतंत्र परिभाशित होगा तो ये प्रश्ण उठना स्वाभाविक है कि क्या हम अपने लोकतंत्र को पाकिस्तान जैसा बनाना चाहते हैं उसका चेहरा मुगरा क्या उगवा इस महादवीत की परिवार वर्चस्ववानि सब्ता राजनीती की शक्ति सन्रचना दो बारिकी से समझा जाना बहुत आवर्शट ये जितनी दासका बोध पर आधारित और स्वामी बोध से संचानित है उतनी ही रष्टाचार से प्रेरित भी लगती है ये बात विचारनी है कि इस तरह का वंशवाद विशेश तोर पर भारतिय उप महादवीन में क्यों सबसे ज्यादा साफ तोर पर स्पष्ट तोर पर दिखाए देता है जहां वंशवाद को राजनीती का पर्याय मान लिया गया था क्या इसलिए कि सद्यों की आपनिवेशिक गुलामी के कुछ तंतु कुछ लोगों की मानसिक्ता में रच बस गए ने और ये उस मानसिक्ता का उस तंत्र द्वारा दोगर और शोशन तरने की कोशिश है क्या कुछ लोगों सिर्फ इस कारण प्रतिगामी किस्वी की बाते डरते ने क्योंकि उन्हे अपना अस्वार्थ इसी में नजर आता है कि लोग गुलामी की मानसिक्ता में जीते रहे यदे इसका लेश मात्र भी सच है तो इसका आर्थ ये भी है जिस उपमहादुरिक को अभी अपनी स्वतनत्र की आंत्रिक लड़ाई और लड़नी होगी इस आशे के कुछ शोध और अध्यद उपलब्द हैं जिनमें पाया दया है कि वंशवादी राजनीती की जणे हरश्टा चार जनित राजनीती में होती हैं तिजोरी की चावी किसे सोपी जाया। तिजोरी के आधार पर राजनीति कैसे चले। और राजनीति के आधार पर तिजोरी कैसे चले। यहीं दुश्चक्र वर्शुवात को जन्म देता है। हाला इंकी कानुनी कारणां से और अतिगोपनी किसी के सोथों को सिर्द कर सकने की जो भारी महरतम चुनाती है। वजबूरी है कि वहाँ चिंतर्व शूनेता और नीति विहींता भी वनी ले। इस प्रकार जो भी नोव्या से दगव का समर्थन करते हैं। या इस प्रगान के नेत्रत्व का समर्थन करते हैं, वे भी कोई नेने अपने विवेक से नहीं गेंदे, वो ऐसा नेने लेने में सक्षमिनी नहीं होते हैं, बलकि चीजों तो ढोने के लिए मजमूर होते हैं, ये स्थिती, राजनीती के विकास के लिए भी बड़ा खत्रा है इसे हले ही चाटू कारिता या धरबाली उगने के आदक कहकर टाल दिया जाता हो, परन्त केवल इतना नहीं है बारत में पिछली दशक में जिसनी नीतिगत पंगुता या पॉलिसी पैरलिसिस का सामना किया था, उसे इस परिप्रेक्षम में समझना चाहेगे और आसानी से समझा भी जा सकता है उसी प्रकार कुछ समवेदारिक निकायों में कॉलेजियम के नाम पर जो परिवागवाद चला और पुरे देश में बहस से नहीं, वो भी सपश्ट रूप से इसी वंशवाद और वंशवाद की राजनिति से प्रेरित और उत्रेरित है, ये बात खारिज नहीं किये जा सकत किन्तो आज अच्छी बात ये है कि अपराद धारा स्विम्शूखती जा रही है, कम से कम आधा दर्जन वंशवादी राजनितिक दलों को राजनितिक हैसियत जो उनकी थी, वो अब मात्र इस कारण धट गई है और धट ही नहीं गई है, शुनिय प्रायब हो गई है, क्यों तो वहाँ से वंश रह गया, वंशवाद का समर्थन करने वाले भी नहीं बचे, कुल्बे में दरारे दिखी, दरारे में डूपता हूँ कोई वंशवादी राजनिति थी, यदि राजनितिक दलों को पैसा कमाने के उन देश्य से किसी प्राइवेट येमिटेड कमपनियों सरीखा बना दिया जाएगा, और जो परिवार की वंशवादी राजनिति में उसका ठन धर्रा बदला जाएगा, तो उसका हश्र येही होना है, ये जितनी जल्दी अपनी ताग की परिनिती पर पहुंचेगा, उन कुनबों की निजएट बुरा, देश की लिए उतने ही झान नहाँ.